दोस्तों, sahara india refund की तरफ से बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के आई है, बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल के आई है। जैसा कि आपको पता है कि अब तक आप सिर्फ बीस हज़ार रुपये तक के claim amount के लिए online resubmission apply कर पा रहे थे, लेकिन अभी इस लिमिट को बढ़ा दिया गया है। अब आप चाहें तो बीस हज़ार से एक लाख रुपए तक का और एक लाख से पाँच लाख रुपए तक के claim amount के लिए online resubmission कर सकते हैं। तो क्या है अपडेट, मैं आपको आगे डिटेल में बताने वाला हूं, सो वीडियो को बिना स्किप किए ध्यान से पूरा जरूर देखें। तो अब आप sahara india के पुराने वाले पोर्टल पे या नए वाले पोर्टल पे जाएंगे तो वहां पर आपको इस तरह का नोटिफिकेशन मिलेगा जिसमें आपको ये बताया जाएगा कि 14 मई 2024 से आप 20,000 से 1 लाख रुपए तक का claim amount online resubmission कर सकते हैं और 1 लाख से 5 लाख रुपए तक के claim amount के लिए 20 मई 2024 से उसका resubmission स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना बड़ा ये अपडेट है। कई लोग मेरे पास मैसेज कर रहे थे, पूछ रहे थे कि 20,000 से ऊपर वाले का resubmission यहाँ पर कब होगा। तो अब आप चाहें तो 20,000 से ऊपर का resubmission यहाँ पर आसानी से कर सकते हैं। तो resubmission का प्रोसेस क्या होगा वो मैं आपको अभी डिटेल में बताता हूँ। तो चलिए सबसे पहले हम ये जानते हैं कि आखिर यहाँ पर claim amount किसे कहा जा रहा है। कई लोग claim amount में कंफ्यूज हो जाते हैं, claim amount को मैच्योरिटी अमाउंट समझ जाते हैं, जिससे उन्हें कंफ्यूजन हो जाता है। देखिए यहाँ पर claim amount सिंपल शब्दों में ये हुआ कि आपने sahara india में जितना भी पैसा जमा करा है वो टोटल अमाउंट को यहाँ पर claim amount कहा जा रहा है। आपके पास जितने भी sahara india के डिपॉजिट स्लिप हैं, जितने भी बॉन्ड पेपर हैं, जितने भी पासबुक हैं, उसमें जितना भी टोटल पैसा आपने जमा करा है सबको आपको जोड़ना है, वही आपका टोटल claim amount होगा। उतना ही पैसा आपको sahara india से मिलने वाला है। मैच्योरिटी अमाउंट की यहाँ पर बात नहीं की जा रही है, मैच्योरिटी अमाउंट को आपको भूल जाना है, ठीक है। तो यहाँ पर क्लियर होगा कि claim amount आखिर क्या है। तो अगर आपका claim amount 1 लाख से कम है या 1 लाख से 5 लाख के बीच है और आपने फर्स्ट टाइम sahara india के लिए अप्लाई करा था और आपको डिफिशियंसी का मैसेज आया था, sahara india का पैसा नहीं मिल पाया था, तो अब आप इसके लिए online resubmission कर सकते हैं। तो अब सवाल आता है कि आखिर resubmission का प्रोसेस कैसे होगा, अब हम इसे जानते हैं। देखिए जिस तरह से बीस हजार रुपए तक के claim amount के लिए online resubmission हो रहा था, सेम उसी प्रोसेस से 1 लाख रुपए तक का और 1 लाख से 5 लाख रुपए तक के claim amount के लिए भी resubmission होगा। सेम वही प्रोसेस से होगा, लेकिन यहाँ पर एक ये बदलाव किया जाएगा कि आपको आईडी प्रूफ, एफिडेविट और क्लेम एप्लीकेशन फॉर्म, इन तीनों फॉर्म और डॉक्यूमेंट के साथ साथ आपको यहाँ पर पैन कार्ड का डिटेल भी देना पड़ेगा, पैन कार्ड का नंबर और पैन कार्ड को अपलोड भी करना पड़ेगा। बस यही एक चेंजेस यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो अगर आप अभी इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप चाहें तो मेरी पुरानी वाली वीडियो को देखकर आप 1 लाख रुपए तक का या 1 लाख से 5 लाख रुपए तक के claim amount के लिए online apply कर सकते हैं।
वैसे मैं एक या दो दिन में लाइव प्रोसेस के साथ वीडियो भी ला दूंगा, जिसे मैं आपको एक लाख रुपए तक का और एक लाख से पाँच लाख रुपए तक के claim amount के लिए ऑनलाइन resubmission कैसे करना है उसमें मैं आपको लाइव प्रोसेस के साथ दिखाऊंगा। सो नेक्स्ट वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि जल्द ही आपको वो वीडियो मिलने वाली है। सो, यही मुझे एक अपडेट आपको बतानी थी। ये एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी है उन लोगों के लिए जो अपना resubmission online apply नहीं कर पा रहे थे। वीडियो पसंद आए इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर करें ताकि सब लोगों को इस बारे में पता चल सके। और अगर आप इसी तरह का कोई भी ऑनलाइन सर्विस हमसे घर बैठे लेना चाहते हैं तो आप इस नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं। सो, मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में लाइव प्रोसेस के साथ।